Hello everyone, welcome to Maitree Pathshala. Hope you all are safe and healthy. So आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे class first की computer worksheet, chapter number three and the chapter name is parts of a computer. इस तरह से हमारे बॉडी के पार्ट्स होते हैं, उसी तरह से computer में भी पार्ट्स होते हैं और जब हमारे सारे बॉडी पार्ट्स एक साथ मिलकर काम करते हैं तभी हम कुछ काम करने के सक्षम होते हैं। इसी तरह से जब computer के सभी पार्ट्स आपस में मिलकर काम करेंगे तभी आप computer पर काम कर सकते हैं। जिस तरह से हमारे कुछ फाइव मेन सेंसेस होते हैं, उसी तरह से जो computer होते हैं उसका भी कुछ मेन पार्ट्स होते हैं। आपका मॉनिटर है, सीपीयू है, कीबोर्ड है और माउस है, ये computer के मेन पार्ट्स होते हैं। इसके अलावा कुछ एडिशनल डिवाइसेस भी होते हैं जो आप computer से कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपका प्रिंटर हो गया, स्कैनर हो गया, स्पीकर हो गए, हेडफोन हो गए, ये आपके कुछ एडिशनल डिवाइसेस होते हैं। लेकिन यदि आपसे मेन डिवाइसेस के बारे में पूछा जाएगा, computer के मेन पार्ट्स के बारे में पूछा जाएगा, तो वो आपका मॉनिटर हो गया, सीपीयू, कीबोर्ड और माउस, ये फोर पार्ट्स computer के मेन पार्ट्स होते हैं। Now let's begin. First हमारा क्वेश्चन है फिलिंग द ब्लैंक्स। आपको कुछ नीचे हिंट्स दिए गए हैं, इन हिंट्स के अकॉर्डिंग आपको इन ब्लैंक्स को फिल करना है। सो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है dash is the brain of computer. Computer का ब्रेन क्या होता है? तो computer का ब्रेन होता है आपका सीपीयू। सीपीयू की फुल फॉर्म क्या होती है? Central processing unit. Next है we can type alphabet और नंबर्स यूजिंग the keyboard. जब आप कीबोर्ड को यूज करेंगे तभी आप क्या कर सकते हैं, अल्फाबेट और नंबर्स को टाइप कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है a dash is use to take a print out on a paper. Paper पर आपको प्रिंट आउट निकालना है तो आपको किस चीज़ की हेल्प लेनी होगी? तो आपको हेल्प लेनी होगी प्रिंटर की। प्रिंटर के थ्रू ही आप किसी भी पिक्चर का, किसी भी टेक्स्ट का प्रिंट आउट निकाल सकते हैं हार्ड कॉपी में। नेक्स्ट है a dash is a machine that reads text और picture printed on a paper. Paper के ऊपर कोई भी टेक्स्ट है या कोई भी पिक्चर है तो उसको रीड करने का जो काम है उस मशीन को क्या कहते हैं? सो, उस मशीन को कहते हैं हम स्कैनर। नेक्स्ट है dash are use to listen to music stored on a computer. Computer के अंदर जितना भी आपका म्यूजिक स्टोर है उसको सुनने के लिए आप किस डिवाइस का यूज करेंगे? तो उसे सुनने के लिए आप यूज करते हैं स्पीकर का। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है write true and false. A monitor shows the work that we do on a computer. Computer पे आपने जो भी काम करते हो वो आपको मॉनिटर पर शो होता है, तो ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल सही है। You can watch stories on the CPU. आप सीपीयू पर स्टोरीज देख सकते हो, तो ये स्टेटमेंट हमारी गलत। हम सीपीयू पर स्टोरीज नहीं देखते हैं, मॉनिटर पर हम स्टोरीज है, मूवीज है, कार्टून है वो देख सकते हैं।
A keyboard is use to draw picture. Keyboard का यूज किया जाता है पिक्चर को ड्रॉ करने के लिए, तो ये स्टेटमेंट भी हमारी गलत है। पिक्चर को ड्रॉ करने के लिए यूज किया जाता है माउस का। स्पीकर्स कम इन पेयर, जो स्पीकर होते हैं वो पेयर में आते हैं। यस, ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा है rearrange the jumble letters to get the name of a computer part. यहाँ पर आपके ये Computer पार्ट्स के नाम लिखे गए हैं जिन्हें कि हमें अरेंज करके लिखना है। तो सबसे पहला जो हमारा है वो है mouse, M O U S E, mouse. Next हमारा है monitor, M O N I T O R, monitor. Next हमारा है keyboard, K E Y B O A R D, keyboard. Next हमारा है टिक द राइट आंसर, आपको राइट आंसर पर टिक करना है। A dash is use to point at thing on the monitor. Monitor पर किसी भी चीज को पॉइंट करना है तो आप किसका यूज करेंगे? तो आप यूज करते हैं माउस का। अब monitor looks like a TV, जो मॉनिटर होता है वो बिल्कुल आपका टेलीविजन की तरह दिखाई देता है। A dash is use to take a print out on a paper. Paper पर यदि आपको प्रिंट आउट लेना है तो आप किस मशीन का यूज करेंगे? तो उसके लिए यूज करते हैं आप प्रिंटर का। A dash is present inside the CPU box. CPU box के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? तो सीपीयू बॉक्स के अंदर सीपीयू होता है। नेक्स्ट हमारा है answer in one word. One word में आपको इनके आंसर देने हैं। What is use to type letter, numbers और वर्ड। लेटर्स को टाइप करना है, नंबर्स लिखने हैं, आपको कुछ वर्ड्स लिखने हैं, तो आप किसका यूज करेंगे? तो उसके लिए आप यूज करते हैं कीबोर्ड का। नेक्स्ट है which part of a computer help us to draw picture. Picture draw करने के लिए आप किस पार्ट का यूज करेंगे? तो उसके लिए यूज करते हैं आप माउस का। हमारा है name the device that is worn over the ears to listen the music. एक ऐसा डिवाइस जिसे कि आप अपने कानों पर पहनते हैं म्यूजिक सुनने के लिए, तो उसे हम क्या कहेंगे? उस डिवाइस को कहते हैं हम हेडफोन। नेक्स्ट हमारा है which device help in reading text और pictures printed on a paper. Paper के ऊपर यदि कोई भी पिक्चर है, कोई भी टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो उसको रीड करने के लिए कौन सा डिवाइस हमारी हेल्प करता है? तो उसके लिए हमारी हेल्प करता है स्कैनर। नेक्स्ट हमारा है match the following like a TV. TV की तरह क्या दिखता है? टीवी की तरह दिखता है आपका मॉनिटर। कीज, कीज किस पर होती है? जो कीबोर्ड होता है उस पर कीज होती है। आपने देखा हो किसी पे 1 2 3 लिखा होता है, किसी पे प्लस माइनस के निशान होते हैं, किसी पर ए बी सी डी लिखा होता है, तो ये सभी कीज होती है। और जब इन्हीं को प्रेस करते हैं तो मॉनिटर पर हम कुछ वर्ड्स लिख सकते हैं, लेटर्स लिख सकते हैं, कुछ भी हम मॉनिटर पर सर्च कर सकते हैं। लाइक अ माउस, माउस की तरह क्या दिखता है? चूहे की तरह, तो चूहे की तरह दिखता है माउस। प्रिंटेड कॉपी, जो प्रिंटेड कॉपी होती है उसे हम हार्ड कॉपी भी बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा है कंप्लीट द मिसिंग लेटर्स। आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इनमें कुछ लेटर्स मिस है जिन्हें कि आपको कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले जो हमारी स्पेलिंग है वो हमारी है music, M U S I C, music. Sound, S O U N D, sound.
Cable, C A B L E cable. Button, B U T T O N S buttons. Next हमारा है look the picture and write their name. In pictures को देखकर आपको इनके नाम लिखने हैं। तो सबसे पहली जो हमारी पिक्चर है वो हमारी है कीबोर्ड की। नेक्स्ट हमारी पिक्चर है माउस की। एंड नेक्स्ट जो हमारी पिक्चर है वो हमारी है मॉनिटर की। सो, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वर्कशीट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दें। यदि आप किसी और टॉपिक से रिलेटेड वर्कशीट चाहते हैं तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching, have a good day and please like, share and subscribe my channel.